दोस्तों नमस्कार, ये है margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों आज की वीडियो में आप पढ़ेंगे पाश्चात्य राजनीतिक चिंतन अर्थात वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट के अंतर्गत उपयोगितावादी विचारक जेरेमी बेंथम के संबंध में। इसके अंतर्गत आप जानेंगे बेंथम का जीवन परिचय, उसकी प्रमुख रचनाएं तथा बेंथम के द्वारा प्रतिपादित और व्याख्यायित उपयोगितावाद के संबंध में। बेंथम द्वारा प्रतिपादित उपयोगितावादी सिद्धांत की प्रमुख विशेषताएं कौन सी हैं तथा उपयोगितावाद के संबंध में बेंथम ने कौन सी मान्यताएं प्रस्तुत की हैं, उसके बारे में आप इस वीडियो के अंतर्गत जानेंगे। दोस्तों आप इसका pdf भी डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो, बेंथम का उपयोगितावाद, इसकी प्रमुख विशेषताएं। दोस्तों बेंथम, जिसका पूरा नाम जेरेमी बेंथम है, इसको उपयोगितावाद का प्रवर्तक कहा जाता है। बेंथम को उपयोगितावाद का प्रवर्तक कहा जाता है। यद्यपि उपयोगितावादी दर्शन का क्रमबद्ध रूप में प्रतिपादन सबसे पहले डेविड ह्यूम ने किया था। दोस्तों बेंथम का नाम उपयोगितावाद के प्रवर्तक के रूप में जाना जाता है, लेकिन आपको जानकारी होनी चाहिए कि उपयोगितावादी दर्शन का क्रमबद्ध रूप में प्रतिपादन सबसे पहले डेविड ह्यूम ने किया था। इसके अलावा प्रिस्टले, हचसन और हालवेक जो विचारक हैं, ये प्रमुख उपयोगितावादी विचारकों के रूप में मान्यता प्राप्त हैं, लेकिन सभी विचारकों में उपयोगितावादी दर्शन का व्यापक रूप में प्रतिपादन और राजनीति के क्षेत्र में इसे लागू करने का श्रेय बेंथम को ही जाता है। इसीलिए कभी-कभी दोस्तों उपयोगितावाद को बेंथमवाद भी कहा जाता है। अब आइए देख लेते हैं जेरेमी बेंथम के जीवन परिचय के संबंध में। तो दोस्तों जेरेमी बेंथम जो था उसका जन्म सन सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में लंदन में हुआ था। लंदन के एक संपन्न वकील परिवार में बेंथम का जन्म हुआ था और इसकी मृत्यु अठारह सौ बत्तीस में हुई थी। दोस्तों पंद्रह वर्ष की अवस्था में बेंथम ने क्वींस कॉलेज से स्नातक किया था और लिंकन इन से बैरिस्टरी करने के बाद सत्रह सौ बहत्तर से उसने वकालत प्रारंभ की, लेकिन जल्द ही वकालत जैसे नीरस विषय को छोड़कर उसने विधि शास्त्र और न्यायशास्त्र के क्षेत्र में अध्ययन करना प्रारंभ किया। दोस्तों बेंथम एक बहुत ही विशिष्ट प्रतिभाशाली व्यक्ति था और लेख उसके जीवन में उसके लेखक लेखन का बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान है। बेंथम पूरे जीवन भर लिखता रहा और उसकी प्रमुख रचनाएं जिसके बारे में हम बताने जा रहे हैं, उसकी प्रमुख रचनाएं जो हैं वो कौन-कौन सी हैं। तो दोस्तों पहला है फ्रेगमेंट्स ऑफ गवर्नमेंट जो सत्रह सौ छिहत्तर में प्रकाशित हुई, यानी शासन पर विचार, ये सत्रह सौ छिहत्तर में। डिफेंस ऑफ यूजुअरी सत्रह सौ सत्ताईस में, introduction to the principle of morals and legislation सत्रह सौ नवासी में प्रकाशित हुई और प्रिंसिपल ऑफ इंटरनेशनल लॉ मैनुअल ऑफ पॉलिटिकल इकॉनमी और एस्से ऑन पॉलिटिकल टैक्टिक्स जो सत्रह सौ इक्यानवे में प्रकाशित हुई, ये इसकी प्रमुख रचनाएं मानी जाती हैं। इनमें से फ्रेगमेंट्स ऑफ गवर्नमेंट सत्रह सौ छिहत्तर और introduction to the principles of morals and legislation जो सत्रह सौ नवासी की रचना है, सर्वाधिक महत्वपूर्ण है और राजनीतिक विचारों की दृष्टि से भी इन दोनों रचनाओं का महत्व सबसे अधिक है। अब आइए देखते हैं बेंथम का उपयोगितावाद क्या है। बेंथम द्वारा प्रतिपादित उपयोगितावाद या उपयोगितावादी सिद्धांत क्या है, इसके बारे में। तो दोस्तों, उपयोगितावाद जो है बेंथम के चिंतन और विचारधारा की आधारशिला है। उपयोगितावाद यानी बेंथम का, जेरेमी बेंथम का नाम जो है वो पूरी तरह से उपयोगितावाद utilitarianism के साथ जोड़ा जाता है और इसीलिए हमने पहले देखा कि बेंथमवाद उपयोगितावाद को कहा जाता है, क्योंकि बेंथम ने सबसे पहले इसे निश्चित, क्रमबद्ध और व्यापक रूप में प्रतिपादित किया था और राजनीति के क्षेत्र में इसे लागू करने का प्रयास किया था। तो उपयोगितावाद जो है वो बेंथम के चिंतन और विचारधारा की आधारशिला है। बेंथम ने तत्कालीन समय में प्रचलित नैतिकता की जो धाराएं थीं उनका खंडन किया और उपयोगितावाद को नैतिकतावाद तथा मानवीय जीवन का आधार बनाया। बेंथम ने ईश्वरीय इच्छा, प्राकृतिक विधि और अंतःकरण इन सबको व्यक्तिगत या आत्मगत कल्पनाएं माना और ये कहा कि मनुष्य को जो कुछ अच्छा लगता है उसी को ईश्वरीय इच्छा, प्राकृतिक विधि और अंतरात्मा के अनुकूल कहता है। लेकिन ईश्वरीय इच्छा, प्राकृतिक विधि या अंतरात्मा के संबंध में प्रामाणिक रूप से हमारे बारे में या प्रामाणिक रूप से हम कुछ नहीं कह सकते हैं, इसलिए ये सभी धारणाएं निरर्थक हैं। उपयोगितावाद के बारे में जब बेंथम ने अपना स्पष्टीकरण दिया तो वो क्या करता है कि तत्कालीन समय में जो नैतिकता की धारणाएं थीं उनका खंडन किया और उपयोगिता को उसने नैतिकता और मानवीय जीवन का आधार बनाया। बेंथम के समय में नैतिकता के विषय में बहुत सारे विचार प्रचलित थे। कई लोग ईश्वर की इच्छा को नैतिकता का आधार मानते थे, कई लोग धर्मशास्त्रों को ईश्वर की इच्छा मानते थे और कुछ लोग कहते थे कि ईश्वर की इच्छा धर्मशास्त्रों के अनुकूल है और इसीलिए नैतिक है, और जो कुछ ईश्वर की इच्छा या धर्मशास्त्रों के विपरीत है वो अनैतिक तथा पापमूलक है। इसीलिए बेंथम नैतिकता की जो धारणाएं थीं उनका खंडन करता है और कहता है चाहे ईश्वरीय इच्छा हो, प्राकृतिक विधि हो या अंतरात्मा हो, इन सब के बारे में हम प्रामाणिक रूप से कुछ नहीं कह सकते हैं, इसलिए ये सभी धारणाएं निरर्थक हैं। बेंथम जो है वो सुखवाद में विश्वास करता है। बेंथम के विचारधारा में सुखवाद बहुत ही महत्वपूर्ण है। वो सुखवाद में विश्वास करता है और ये मानता है सुख और दुख और या प्रसन्नता और पीड़ा मनुष्य के दो सार्वभौम शासक हैं।
महत्वपूर्ण है दोस्तों, बेंथम सुखवाद में विश्वास करता है और उसके उपयोगितावाद की धारणा सुख और दुख की मात्रा पर आधारित है। वो मानता है कि जिस कार्य से मनुष्य के सुख में वृद्धि होती है वो कार्य उपयोगी और उचित होता है, और जिस कार्य से मनुष्य को दुख या कष्ट होता है वो कार्य अनुपयोगी और अनुचित होता है। इसलिए मनुष्य के सभी कार्यों की जो कसौटी है या मानक है वो उपयोगिता होती है। उपयोगितावादी सिद्धांत क्या है, तो इसके बारे में बेंथम उपयोगितावाद की व्याख्या करते हुए कहता है कि उपयोगितावादी सिद्धांत वह सिद्धांत है जिससे व्यक्ति की प्रसन्नता बढ़ती है और जिसके आधार पर वो प्रत्येक कार्य को उचित या अनुचित ठहराता है। इसी आधार पर दोस्तों बेंथम का मानना है कि सुख और दुख, प्रसन्नता और पीड़ा मनुष्य के दो सार्वभौम शासक हैं और मनुष्य जाति इन्हीं दो सार्वभौम शासकों के अधीन है। उसका प्रसिद्ध कथन है कि प्रकृति में प्रकृति ने मानव को सुख और दुख नामक दो प्रभुत्वपूर्ण स्वामियों के शासन में रखा है। हमें क्या करना चाहिए या क्या करें हम, वह केवल वही निश्चित कर सकते हैं। एक मनुष्य अपने शब्दों के द्वारा उसके शासन से बचने का दिखावा भले ही करे, किंतु वास्तव में वह सदैव उनके अधीन ही रहता है। यानी उपयोगितावाद का जो सिद्धांत है वो सुख और दुख पर आधारित है। प्रत्येक व्यक्ति सुखों को बढ़ाने और दुखों को घटाने के लिए प्रयास करता है और कहता है बेंथम की प्रकृति ने मानव को सुख दुख नामक दो प्रभुत्वपूर्ण स्वामियों के अधीन जो है उसको सौंप दिया है। बेंथम के अनुसार जो किसी वस्तु की उपयोगिता है उसका एकमात्र मापदंड ये है कि वो कहाँ तक सुख में वृद्धि करती है और दुख को कम करती है। बेंथम और उसके अनुयायी जो रहे वो उपयोगितावाद के सुखवादी व्याख्या करते हैं, अर्थात वही कार्य उचित है जो प्रसन्नता और सुख दे सकता है और वो कार्य अनुचित है या अनुपयोगी है जो कि दुख देता है या सुखों को कम करता है। इसके अलावा जो बेंथम का उपयोगितावाद है उसमें उसने उद्देश्य की अपेक्षा परिणाम को महत्वपूर्ण मानता है। उद्देश्य क्या है उससे मतलब नहीं है बेंथम को बहुत, उसका मतलब ये है कि परिणाम क्या होता है और परिणाम से क्या मतलब है। परिणाम से उसका अर्थ यही है या उसका तात्पर्य यही है कि जिसका परिणाम हमें सुख की अनुभूति देना हो वह अच्छा होता है, ठीक होता है और अनुपयोग उपयोगी होता है। इसके अलावा जो वस्तु या जिस कार्य से हमें दुख की अनुभूति होती है वह बुरी, गलत और अनुपयोगी है। तो बेंथम जो है अपने उपयोगितावाद में उद्देश्य की अपेक्षा परिणाम को महत्वपूर्ण मानता है और परिणाम में भी वह उसी परिणाम को श्रेष्ठ और शुभकारी मानता है जिसका जो है जो जिसका उद्देश्य या जिसका परिणाम जो होता है वो सुखों की वृद्धि करना होता है।
बेंथम इन सुखों के स्रोत भी बताता है। तो सुखों के कौन-कौन से स्रोत हैं, शार्ट में उनको जान लेते हैं। पहला है प्राकृतिक स्रोत, वह है जो प्राकृतिक घटनाओं के कारण होता है। राजनीतिक स्रोत, तो राजनीतिक अवस्था अथवा कानून के कारण जो सुख मिलता है उसे राजनीतिक सुख कहते हैं। और नैतिक, नैतिक स्रोत वो है कि जब कोई सुख या दुख नैतिक दृष्टि से अच्छा या बुरा काम करने पे होता है उसे नैतिक स्रोत कहा जाता है। और सामाजिक सुख जब किसी कार्य को करने पर समाज हमें पुरस्कार या दंड देता है, यानी अच्छे कार्य पर पुरस्कार या खराब काम पर दंड मिलता है, उसको सामाजिक स्रोत कहा जाता है। इसके अलावा एक है धार्मिक स्रोत, तो धार्मिक मान्यताओं के अनुसार या उसके विरुद्ध काम करने पर जो सुख या दुख मिलता है उसे हम धार्मिक सुखों के अंतर्गत शामिल करते हैं और वो धार्मिक सुख को धर्म, उसका स्रोत धर्म मानता है। इसके अलावा दोस्तों बेंथम के उपयोगितावादी सिद्धांत की एक महत्वपूर्ण विशेषता ये है कि वो भौतिक सुखों की बात करता है। भौतिक सुखों का मतलब ये कि वो सुखों में केवल मात्रा या क्वांटिटी का ध्यान देता है, क्वालिटी का नहीं। बेंथम का उपयोगितावादी सिद्धांत जो है वो सुखों में केवल मात्रा या परिणाम का ध्यान देता है, गुण का नहीं। वो कहता है कि मनुष्य के कार्य करने का उद्देश्य सुख की प्राप्ति है और मनुष्य सदैव सुख से प्रेरित होता है और दुख से बचना चाहता है। इसके अनुसार ये जो मान्यता है सुखों में केवल मात्रा का अंतर होता है, गुण का अंतर नहीं होता है, तो इसके अनुसार विभिन्न सुख एक दूसरे से कम या अधिक हो सकते हैं, लेकिन गुण में भिन्न नहीं होते हैं। यदि उपयोगिता के अनुसार सुखों के बीच गुणात्मक अंतर मान लिया जाए तो उपयोगिता अच्छाई का मापदंड नहीं रहेगी और फिर हमें अच्छाई का कोई दूसरा मापदंड ढूंढना होगा। तो एक महत्वपूर्ण विशेषता ये भी है कि सुखों में जो है वो केवल मात्रा का अंतर होता है, गुणों का नहीं होता है। तो इसी आधार पे आप जेरेमी बेंथम का एक महत्वपूर्ण कथन है जो विभिन्न परीक्षाओं में पूछा जाता है कि ये कथन किसका है, तो मात्रात्मक सुखों में मात्रात्मक अंतर के आधार पे ही उसका ये प्रसिद्ध कथन है कि सुख की मात्रा समान होने पर पुष्पिन एक प्रकार का जो बच्चों का खेल है वह भी उतना ही श्रेष्ठ है जितना कि काव्य पाठ। यानी काव्य पाठ से उत्पन्न होने वाला आनंद या सुख उतना ही उसी प्रकार होता है, उसकी मात्रा समान हो यदि बच्चों के खेल या पुष्पिन खेल में जो सुख मिलता है उतना ही सुख मिल सकता है, या सुखों की मात्रा समान होने पे चाहे काव्य पाठ हो या बच्चों का खेल, दोनों को वो एक बराबर मानता है। और उपयोगितावादी सिद्धांत या अपने सुखों दुखों के वर्णन में, मात्रात्मक वर्णन में एक आनंद मापक पद्धति जिसे कि फेलिसिफिक कैलकुलस कहा जाता है, उसकी बात करता है। बेंथम का मानना है कि जो सुख हैं उनकी गणना भी सटीक तरीके से की जा सकती है। सुख या दुख हैं उनकी गणना आराम से की जा सकती है, इसीलिए वो एक फेलिसिफिक फिलोसफिक कैलकुलस या आनंद मापक पद्धति की बात करता है। वो कहता है सुख और दुख को मापा जा सकता है। सुख और दुख को मापने के संबंध में वो सात बातों पर ध्यान देने की बात करता है कि सुख और दुख को मापने के लिए सात बातों को ध्यान में रखना चाहिए। सुखों की तीव्रता, उसकी अवधि, निश्चितता, निकटता या दूरी, उत्पादकता, विशुद्धता या प्योरिटी और इसका विस्तार। तो ये सात मानक हैं जो वो आनंद मापक पद्धति में देता है कि सुख और दुख में इन सातों का ध्यान रखना चाहिए। तीव्रता, अवधि, निश्चितता, निकटता, उत्पादकता, विशुद्धता और विस्तार। इसके अनुसार माप तोल करके सरकार ये भी ज्ञात कर सकती है कि उसे किसी कार्य की प्रवृत्ति में सुख होता है अथवा नहीं। तो बेंथम दोस्तों जिन सात आधारों की बात करता है उनमें से जो छह बातें हैं वो व्यक्तिगत सुख दुख की बात करती हैं, या जो पहली छह मान्यताएं हैं जो वो तीव्रता, जो छह मान्यताओं की बात करता है, सात मान्यताओं में से जो छह पहली छह मान्यताएं होती हैं दोस्तों वो व्यक्तिगत स्तर पर हैं, लेकिन जो समूह अथवा बहुमत के व्यक्तियों के सुखों का परिणाम निकालने के लिए विस्तार पर ध्यान दिया जाता है। इसीलिए बेंथम कहता है कि व्यक्ति के लिए कौन सा कार्य उपयोगी होगा, इसके लिए उसे सात आधारों को अंक देकर अधिक अंक वाला कार्य अपनाना होगा। तो सुख और दुख की गणना करने के लिए वो जो आनंद मापक पद्धति या फिलोसफिक कैलकुलस की बात करता है, वो कहता है सुख और दुख की गणना कर लेनी चाहिए और तब उसके बाद किसी निश्चित परिणाम पर पहुंचा जाना चाहिए। और सुख और दुख की गणना करने के संबंध में वो एक कथन कहता है कि समस्त सुखों को, समस्त सुखों के समस्त मूल्यों को एक ओर और समस्त दुखों के समस्त मूल्यों को दूसरी ओर एकत्र कर लेना चाहिए। यदि एक को दूसरे से घटाकर सुख शेष रह जाता है तो वह कार्य ठीक है, लेकिन यदि दुख शेष बचता है तो समझ लेना चाहिए कि वो कार्य ठीक नहीं है। यानी सुख और दुखों का जोड़ कर लेना चाहिए। यदि सुखों में से दुखों को घटाने पर सुख की मात्रा शेष बचती है तो वो कार्य अच्छा और उपयोगी है, लेकिन अंत में जब दुख की मात्रा शेष बचती है तो इसका मतलब वो कार्य ठीक नहीं होता है। इसके अलावा बेंथम का मानना है कि किसी कार्य का प्रभाव दूसरों पर भी पड़ता है, तो ये भी ठीक होगा कि हम उस प्रक्रिया में उसके प्रत्येक क्षेत्र पर उनमें से प्रत्येक पे भी लागू करें और उनके हितों को ध्यान में रखें। इसी को सुख का विस्तार कहा जाता है। तो सुख के विस्तार का उसका जो मानक है वो सामाजिक या सामूहिक हित को ध्यान में रखने की बात करता है। इसी को आगे बढ़ाते हुए बेंथम कहता है कि कानून निर्माण या विधियों के निर्माण में कानून बनाते समय ये देखना चाहिए कि सुख और दुख में से किसकी मात्रा अधिक है। यदि वह सुख के पक्ष में है तो ये मानना चाहिए कि कानून प्रत्येक नागरिक के लिए सुखदायक है, और यदि वह दुख के पक्ष में है तो ये समझना चाहिए कि कानून जनसाधारण के लिए दुखदाई या कष्टकारक है। इसीलिए कानूनों का निर्माण उस आधार पर किया जाना चाहिए कि वो जनता के लिए अधिकतम सुख और प्रसन्नता ला सके। बेंथम व्यक्तिगत सुख को महत्व देने के बाद सामाजिक सुख को अधिक महत्व देता है और वह कहता है कि सामाजिक जीवन में राज्य का जो उस उद्देश्य होना चाहिए वो अधिकतम व्यक्तियों का अधिकतम सुख, यानी maximum happiness of maximum numbers, greatest happiness of greatest greatest numbers, इसको आधार पे ध्यान में रखना चाहिए। अधिकतम व्यक्तियों का अधिकतम सुख उपयोगितावादी सिद्धांत का मूल है और इसीलिए सबसे महत्वपूर्ण किसी भी नीति नियम बनाने में राज्य का उद्देश्य ये होना चाहिए कि उससे अधिकतम व्यक्तियों का अधिकतम सिद्धांत की पुष्टि होती हो। उपयोगिता का सिद्धांत सब कार्यों के औचित्य का मापदंड है और राज्य के वही कार्य उपयोगी होते हैं जो अधिकतम व्यक्तियों को अधिकतम सुख पहुंचा सकते हैं। अंत में दोस्तों, बेंथम के उपयोगितावाद की विशेषता या महत्व इस आधार पे हम कह सकते हैं कि बेंथम का उपयोगितावाद जो है इस मामले में महत्वपूर्ण है कि इस सार्वभौम सिद्धांत को मान्यता है कि मानवीय आचरण और व्यवहार की सभी व्याख्याएं सीधे तौर पर यानी प्रत्यक्षतः या परोक्षतः उपयोगितावाद के सिद्धांत पर आधारित हैं। बेंथम के विचारों या चिंतन की आधारशिला उपयोगितावाद है और वो कहता है कि यही वो सार्वभौम सिद्धांत है क्योंकि मानवीय आचरण और व्यवहार की सभी चीज़ें सीधे या परोक्ष रूप से उपयोगितावाद के सिद्धांत पर आधारित हैं। उपयोगितावाद का सिद्धांत निश्चित और वस्तुपरक है और उसे प्रयोग द्वारा सिद्ध भी किया जा सकता है और इस कारण यदि हम मानवीय संबंधों के संचालन को एक सुनिश्चित विज्ञान का रूप देना चाहते हैं तो हमें उपयोगितावाद के सिद्धांत को अपनाना होगा और यही हितकर और शुभकारक भी होगा। तो कुल मिलाकर दोस्तों, बेंथम का जो उपयोगितावाद है उसकी प्रमुख विशेषताएं कौन सी हैं और उसके द्वारा इन विशेषताओं या उपयोगितावाद के पक्ष में जो तर्क दिए गए हैं उसके बारे में आपने जाना। इसके आगे की वीडियो में हम बेंथम के अन्य प्रमुख सिद्धांतों जैसे शासन पद्धति, कानून संबंधी विचार, शिक्षा और दंड संबंधी विचारों के बारे में पढ़ेंगे। साथ ही एक वीडियो उसमें हम बेंथम के आलोचना करेंगे, बेंथम के विचारों की कौन सी आलोचना की जाती है उसके बारे में एक वीडियो होगा। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for civil services को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।